सभी साथियों को मेरा नमस्कार। आ, स्वागत है आप सभी का आज फिर से एक नए जनसत्ता विश्लेषण में। आज हम बात करने वाले हैं 14 मार्च के जनसत्ता के ऊपर और देखते हैं कि इस क्विक एनालिसिस में हमारे सामने कौन सी खबरें आएंगी राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर की, जो कि हमारी आगामी परीक्षाओं के लिए जानना ज़रूरी है। और इससे पहले हम आगे जाएं, मैं आपको ये क्लियर करना चाहता हूँ कि ये क्विक एनालिसिस है, इसलिए हम डायरेक्टली आर्टिकल्स पर चले जाएंगे। मैं आप सबसे अनुरोध करता हूँ कि अखबार का अध्ययन खुद करें, पूरा पूरा समय दें अखबार को। हम सिर्फ आपको ये बताने का प्रयास करते हैं कि अखबार में आज आया क्या है और एक थोड़ा सा माइंड में कभी स्टूडेंट से क्या होता है कि हिचकिचाहट रहती है अखबार को पढ़ने को लेके। कम से कम वीडियो के माध्यम से अखबार पढ़ना तो बहुत लोगों ने शुरू ही कर दिया है। जो स्टूडेंट्स मैसेजेस करते हैं, ईमेल करते हैं, उनके माध्यम से हमें पता लगा है कि जो अखबार पढ़ने में हिचकिचाहट होती थी वो कम इस वीडियो देखने के बाद दूर हो गई है। अब कम से कम क्लियर हो जाता है कि पेपर में आया क्या है, हमें कैसे उसका अध्ययन करना है। तो इस क्विक एनालिसिस को आप ऐसे ही लेके चलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। प्रथम पृष्ठ पे हमारे सामने खबर है इलेक्टोरल बॉन्ड्स को लेके। जैसे कि हम जानते हैं, सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में क्लियर कर दिया था कि इलेक्टोरल बॉन्ड्स जो होंगे उनका डेटा एसबीआई को देना पड़ेगा। अगर हम थोड़ा सा इतिहास में जाएं, 2018 में शुरू की गई ये योजना इलेक्टोरल बॉन्ड्स राजनीतिक पार्टियों को देने वाले चंदे को लेकर थी। इसमें एक, एक इसमें ये क्लॉज था कि जो भी चंदा दे, दे रहा है राजनीतिक पार्टियों को, उसे डिस्क्लोज करने की ज़रूरत नहीं है। अपनी पहचान ना ही बैंक करेगा। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने इसे फटकार लगाते हुए एसबीआई को कहा है कि आप डेटा दीजिए, किन किन लोगों ने कितने रुपए राजनीतिक पार्टियों को दिए हैं। और एसबीआई ने ये डेटा सुप्रीम कोर्ट को डॉक्यूमेंट फाइल में दे चुके हैं, जिसको लेके आज की तारीख में बहुत सारी बातें निकल के आई हैं। भारतीय स्टेट बैंक ने बुधवार को सुप्रीम कोर्ट को बताया कि एक अप्रैल 2019 से 15 फरवरी 2024 के बीच कुल बाईस हज़ार चुनावी बॉन्ड जारी किए गए। इनमें से राजनीतिक दलों की ओर से बाईस हज़ार बॉन्ड को भुनाया गया। शेष एक सौ एक सौ वन एटी सेवन बॉन्ड को भुनाकर इसकी राशि को नियमों के तहत प्रधानमंत्री राष्ट्रीय राहत कोष में जमा कराया गया। एसबीआई ने अदालत में हलफनामा दायर कर यह जानकारी दी है। एसबीआई के चेयरमैन दिनेश कुमार की ओर से दाखिल हलफनामे में कहा कि चुनावी बॉन्ड मामले में सुप्रीम कोर्ट के निर्देशानुसार योजना से जुड़ा पूरा ब्यौरा निर्वाचन आयोग को सौंप दिया गया है। यह ब्यौरा दो पीडीएफ फाइल में दिया गया है। देखते हैं क्या रहता है आने वाले समय में चुनावी बॉन्ड को लेकर प्रतिक्रिया। आज हम आगे बढ़ते हैं हमारे संपादकीय पे। बेहतरी की चाह में सीमाएं लांघते लोग।
हर वर्ष लाखों भारतीय अमेरिकी और अन्य देशों में दलालों की मदद से अवैध रूप से प्रवेश करने की कोशिश करते हैं। कुछ लोग सफल हो जाते हैं, कुछ विफल होकर वापस लौट आते हैं। साथियों, हम जानते हैं कि अभी हाल ही में क्या होता है, खबर आई थी। असल में भगत सिंह जो है, शहीद भगत सिंह हमारे इतिहास में अमर हैं। उनके ग्रेट ग्रेट ग्रैंडसन, मतलब से उनको लेके खबर नहीं है, मतलब ये खबरें पुरानी रहती हैं। उनको पता नहीं कैसे फॉरेन कंट्री में कहीं वो गए थे, जहाँ से उनको लौट के आना पड़ा। मतलब थोड़ा भूल रहा हूँ मैं मैटर क्या था, सॉरी फॉर दैट. और जो मैं कहना चाह रहा हूँ, तो ये छोड़िए यार, टॉपिक छोड़िए। बेसिकली उनको बहुत बहुत मुश्किल से बचाया गया, उनको फॉरेन कंट्री से इंडिया लाया गया है। आ, हम यहाँ बेसिकली बात कर रहे हैं कैसे आ, दलालों के माध्यम से लोग चले जाते हैं फॉरेन कंट्रीज़, फंस जाते हैं वहाँ पे, है ना। और ये बहुत बड़ा मुद्दा है जो पैसे लेके ट्रैवल करते हैं फॉरेन कंट्रीज़। होता क्या है कि अगर आप अपना सही तरीके से वीज़ा अप्लाई करते हैं तो वो डिनाई हो जाता है इन केस, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे क्लॉज होते हैं। आजकल तो वीज़ा लेना आसान भी नहीं है फॉरेन कंट्री का। तो क्या क्या करते हैं, इंडिया से दलाल होते हैं बहुत सारे, आपको कोई ना कोई रास्ते से अरेबियन कंट्री होते हुए या फिर साउथ अमेरिका पहुंचा देते हैं, ठीक है, साउथ अमेरिका पहुंचा देते हैं। और साउथ अमेरिका से आपको छोटे छोटे गाँव, जंगलों के रास्ते, मैक्सिको के रास्ते, खासकर मैक्सिको के रास्ते होते हुए आपको नॉर्थ अमेरिका में एंटर करा देते हैं, ठीक है। कुछ लोग डायरेक्टली अमेरिका एंटर करा देते हैं मैक्सिको के रास्ते, और कुछ लोग ऐसे करके लाते हैं। अब इसमें क्या होता है कि अगर आपको बॉर्डर पेट्रोल ने पकड़ भी लिया, जो वहाँ पे नियम है, अगर आपको बॉर्डर पेट्रोल ने पकड़ भी लिया, ये लोग क्या करते हैं, ये लोग बॉर्डर पे ही अपनी सारी आईडी कार्ड जो होते हैं इन्हें छोड़ देते हैं, इन्हें जला देते हैं वहीं पर ही, आईडी कार्ड जितने भी होते हैं, मतलब कि इनकी पुरानी पहचान कोई है ही नहीं। तो बॉर्डर पेट्रोल क्या करना है, बॉर्डर पेट्रोल गाड़ी आती है, इनको अरेस्ट कर लेती है, ठीक है, इनको अरेस्ट कर लेती है। तो वहाँ पे क्या होता है, कोर्ट में ये होता है कि जैसे कि हम जानते हैं कि मानवाधिकार नियम भी होते हैं, कोर्ट में क्या होता है, अभी देखो दो बातें होती हैं, या तो जेल हो जाएगी या आपको छोड़ दिया जाएगा, ठीक है, जब तक ये प्रूव ना हो जाए कि आप क्यों आए हो, क्या कर रहे हो। जनरली लोग क्या होते हैं, वहाँ पर जाते हैं, कोर्ट में हियरिंग लगती है, कोर्ट में ये लोग ये कह देते हैं कि साहब हम लोग इस, अच्छा देश भी ऐसा बताएंगे जहाँ पे कोई अस्थिरता चल रही होगी, है ना, कोई ऐसा देश बता देंगे जहाँ पे वायलेंस चल रहा होगा बहुत सारा। ये लोग क्या बोलते हैं, भैया हमारे देश में बड़ी वायलेंस चल रहा है, हमारे देश में दिक्कतें आ रही हैं बहुत सारी, इसलिए हम जो है आपके देश में आ गए हैं। फिर जज पूछता है कि आपका देश कौन सा था, ये बोल देते हैं कोई तेरा कोई अलग देश बोल देते हैं जहाँ के होते भी नहीं है। जो वेनेजुएला में परेशानी चल रही है, है ना, अरेबियन कंट्रीज़ में चल रही हैं परेशानियाँ, अफगानिस्तान, ईरान में।
आईडी कार्ड कोई होता नहीं इनके पास, तो जज क्या कहता है, चलिए कोई दिक्कत नहीं है, जब तक ये प्रूव नहीं हो जा रहा है कि कहाँ के हो आप, आप जाओ अंदर। इसी बहाने से ये लोग देश में एंटर कर जाते हैं। ये कहानियाँ हर किसी की नहीं होती हैं, ये कहानियाँ मात्र एक परसेंट होती हैं जिसमें ये लोग एंटर कर जाते हैं। कुछ लोग कहीं पकड़ में ही नहीं आते हैं, कभी पकड़ में ही नहीं आते, कुछ लोग पकड़ में आ जाते हैं। नाइन्टी परसेंट केसेस में सक्सेस नहीं होता है। बहुत से लोग क्या होते हैं, बॉर्डर पे मर जाते हैं, ठीक है, ठंड के कारण अत्यधिक, गर्मी के कारण अत्यधिक मर जाते हैं बॉर्डर पर ही। आगे देखते हैं, अमेरिका या किसी अन्य देश में गैर कानूनी रूप से घुसे लाखों में से चंद लोग ही सम्मानजनक जीवन मिल पाता है। बाकी ताउम्र आंखों में दौलत और बेहतर जीवन की आस लिए डरते हुए छिपते छिपाते ही उम्र काट देते हैं। मृग मरीचिका में फंसकर जो असम्मान तथा पहचान वे अपने देश में छोड़कर आते हैं, उसका पासंग पर भी उन्हें नहीं मिल पाता। एक अध्ययन के अनुसार भारत से हर वर्ष सात लाख से अधिक लोग अवैध रास्तों से अमेरिका पहुंच जाते हैं। कई हज़ार लोग ब्रिटेन, कनाडा आदि देशों में भी जाने की कोशिश करते हैं। ऐसा वह सामान्यतः दलालों के सहयोग से करते हैं, जिसमें उनके लाखों रुपए खर्च होते हैं। इन्हीं रास्तों पे चलकर वह बॉर्डर को क्रॉस करते हैं। इन्हें डंकी रूट कहा जाता है, डोंकी रूट है ना, मतलब चलते रहो खच्चर की तरह, गधे की तरह। अमेरिका में प्रवेश का ये डोंकी रूट दिल्ली से करीब चौदह हज़ार किलोमीटर दूर लैटिन अमेरिका देश इक्वाडोर से शुरू होता है, वही साउथ अमेरिका में। वहाँ से Colombia, Panama, Costa Rica, Nicaragua, Honduras, Guatemala होते हुए मैक्सिको की सीमा यानी गेटवे ऑफ अमेरिका तक पहुँचता है। इक्वाडोर से मैक्सिको तक वीज़ा ऑन अराइवल होने के कारण वीज़ा मिलने में कोई कठिनाई नहीं होती। हर असली पर असली चुनौती मैक्सिको अमेरिका की सीमा तक जाने और वहाँ से अमेरिका में प्रवेश करने को होती है। ठीक है ना, बहुत समस्या होती है साथियों, है ना। कभी भारत सोने की चिड़िया कहलाता था। पूरे विश्व में यहाँ के कला, संस्कृति, शिक्षा, व्यापार, शासन व्यवस्था आदि को सम्मान स्वीकार किया जाता था। इस देश की उन्नत अर्थव्यवस्था पर संपन्नता की चर्चा पूरी दुनिया में थी। विश्व के कोने कोने से व्यापारी यहाँ आते थे। उसी रत्नगर्भा भूमि पर समय का पहिया ऐसा घूमा कि अब लाखों भारतीय देश छोड़कर विदेश के रुख कर रहे हैं। एक आंकड़े के अनुसार नौकरी, रोजा रोजगारी, अकूत पैसा इत्यादि के कारण हर वर्ष भारतीय विदेशों में बसना चाह रहे हैं। संयुक्त राष्ट्र की रिपोर्ट के मुताबिक 2020 तक एक दशमलव आठ करोड़ भारतीय विदेश में रह रहे थे। गौरतलब है कि इस वक्त करीब तीन दशमलव दो करोड़ भारतीय विदेश में रह रहे हैं। मतलब एक एक करोड़ से लेकर तीन करोड़ तक का बढ़ोतरी देखी गई है। यानी भारतीयों की जितनी आबादी विदेशों में रह रही है, उतनी तो कई देशों की जनसंख्या भी नहीं है। संयुक्त राष्ट्र के आर्थिक और सामाजिक मामलों के विभाग के जनसंख्या विभाग द्वारा अंतर्राष्ट्रीय प्रवासन 2020 हाइलाइट्स के अनुसार संयुक्त अरब अमीरात, अमेरिका और सऊदी अरब में भारतीय सबसे ज़्यादा हुए हैं।
गृह गृह मंत्रालय के अनुसार वर्ष 2021 में एक लाख तिरसठ हज़ार तीन सौ सत्तर भारतीयों ने देश की नागरिकता छोड़ दी है। जी हाँ, ये लेटेस्ट डेटा है कि इस बार बहुत सारे भारतीयों ने नागरिकता ही छोड़ दी है, अपनी फॉरेन कंट्री बस गए हैं। इसमें सर्वाधिक seventy thousand two eighty four लोगों लोगों ने अमेरिका की और तेईस हज़ार पाँच सौ तैंतीस लोगों ने ऑस्ट्रेलिया की और इक्कीस हज़ार लोगों ने कनाडा की नागरिकता ली है। एक आंकड़े के अनुसार विदेश में जाने के लिए हर साल सात दशमलव पच्चीस लाख भारतीय अवैध रास्ता चुनते हैं। अमेरिका के अमेरिका के अवैध प्रवासियों में भारतीय तीसरे स्थान पर हैं। US custom and border patrol के अनुसार वर्ष बाईस में तिरसठ हज़ार और तेईस में छियानवे, ठीक है, हज़ार अवैध भारतीय प्रवासी पकड़े गए हैं। मतलब यूएस बॉर्डर पेट्रोल ने भी कहा है कि हम जितने सारे भारतीयों को पकड़ रहे हैं, ये लोग यहाँ पे गलत तरीके से एंटर करने का प्रयास कर रहे थे। तो साथियों, ये समस्या हमारे सामने माइग्रेशन की हो रही है। देखिए, माइग्रेशन को कभी भी किसी ने गलत नहीं कहा है। इवन जो यूएन ह्यूमन राइट्स काउंसिल है, उसने भी कहा है कि माइग्रेशन वगैरह होना तो सामान्य चीज़ है। अब मगर क्या होता है ना, लोग सही तरीके से माइग्रेट नहीं कर रहे हैं। मतलब वीज़ा अप्लाई करके, पासपोर्ट अप्लाई करके, एक जेन्युइन तरीके से नहीं जाते हैं एम्बेसी के माध्यम से। वो यूज़ कर रहे हैं डोंकी रूट वगैरह, दलाल से मोटा मोटा पैसा ले देते हैं और इन लोग को देखो, या तो वो आदमी बॉर्डर क्रॉस कर जाता है और एंटर कर जाता है यूएस वगैरह में, या वो इस बीच में या तो डकैतों के हाथों मार दिया जाता है, या लूट लिया जाता है, या फिर मर जाता है ठंड के कारण, क्योंकि मैक्सिको बॉर्डर के आसपास खासकर बहुत बुरा मौसम हो जाता है, या तो बहुत गर्मी हो जाती है क्योंकि रेगिस्तान वाला इलाका है, तो रात में बहुत ठंडा भी हो जाता है, लोग मर जाते हैं, है ना। जंगल के रास्ते जाते हैं, दलदल, कीचड़, पानी, पता नहीं क्या क्या यातना सहनी पड़ती हैं। अच्छा, इसके अलावा यूएन ह्यूमन राइट्स काउंसिल ने ये भी कह रखा है कि माइग्रेशन के एक और कारण भी होता है कि जब किसी देश में कोई समस्या हो रही होती है तो वहाँ के लोग बेहतर जीवन के लिए उस देश को छोड़ के किसी और देश में चले जाते हैं। तो यूएन ह्यूमन राइट्स काउंसिल ने क्या रखा है, ऐसी ऐसी अगर कंडीशन है कि कोई अपना देश छोड़ के आया क्योंकि उसके देश में समस्या चल रही है, तो आप उसे अलाउ करिए, उसे वापस मत भेजिए। मगर इस पूरे एस्पेक्ट का जो नेगेटिव पॉइंट ये है कि ये एक धंधा बन गया है दलालों का, है ना। लोग अपने देश से प्यार करना भूल गए हैं। आगे आते हैं, अगला आर्टिकल है नेतृत्व का गणित। हरियाणा में हुए, सॉरी पॉलिटिकल आर्टिकल है, मैं इसमें जाना नहीं चाहूँगा। आगे आते हैं, रूस की धौंस। यूक्रेन के साथ संघर्ष को लेकर रूस का रवैया अभी भी बहुत बदला नहीं है। हम जानते हैं साथियों कि रूस लगातार यूक्रेन पर हमला कर रहा है और पीछे हटने का नाम ही नहीं ले रहा है। परमाणु हमले की धौंस वह पहले भी दे चुका है, लेकिन यूक्रेन पर रूस के हमले के दो वर्ष से अधिक समय हो गया है। आज हम जानते हैं कि दो साल से ज़्यादा समय हो चुका है और रूस अपने अटैक्स को रोक नहीं रहा है। रूस की यूक्रेन की नाराज़गी इस बात को लेकर है कि उसने यूरोपीय देश के सुरक्षा संगठन नाटो की सदस्य ली है। जब तक यूक्रेन इससे अलग नहीं होता तब तक रूस उसे किसी भी प्रकार की बातचीत तैयार नहीं है। वह यूक्रेन की काफ़ी नुकसान पहुँचा और उसे कोई इलाकों पर कब्जा कर चुका है। देखिए, रूस और यूक्रेन का वॉर अब ग्लोबली देखा जा चुका है कि रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है। और फॉरेन कंट्रीज़ ने इतना प्रयास करा, यूएस ने, चाइना ने रुकने, उनको मीडिएशन करने का, वो फेल ही हुआ है। देखते हैं रूस इस युद्ध को कहाँ ले जाता है। आशा करते हैं कि उन लोगों के लिए ये जैसे जल्द राहत मिले कि युद्ध वगैरह कम हो अब। ठीक है, आगे देखते हैं। खेल जगत की खबरें कुछ खास है नहीं, तो हम आज के लिए इतनी रखते हैं। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। बाकी जो भी करंट अफेयर्स यहाँ पे हमने मिस कर दी वो आपको हमारी वेबसाइट पर मिल जाएगी। और वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। आप वेबसाइट पर जाकर बिल्कुल करंट अफेयर्स को पढ़ सकते हैं, इसका अध्ययन कर सकते हैं। मैटर क्या है और क्या चैलेंजेस हैं, क्या सॉल्यूशन है, हमने सब कुछ वेबसाइट के माध्यम से आपको बताया है। Thank you.